Hi everyone, this is Garima and welcome to my channel. आज हम gypsophila या फिर जिप्सी या फिर baby's breath plant के बारे में बात करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कैसे छोटे छोटे से वाइट वाइट कलर के फ्लावर्स इसमें आए हैं। बहुत ही क्यूट सा प्लांट होता है और बहुत ही डेलिकेट होता है, पर अपने इन छोटे खूबसूरत और गुच्छेदार फूलों की वजह से इसे बहुत पसंद किया जाता है। इसमें कई टाइप्स आपको मिलेंगे और कुछ कलर्स भी आपको पिंक वगैरह कलर्स में आपको मिल जाएंगे। फ़िलहाल तो मुझे वाइट कलर ही मिला है और ये मुझे बहुत ही सुंदर लगता है क्योंकि इसमें ये जो छोटे छोटे फ्लावर्स आते हैं ये देखने में छोटे छोटे इयरिंग्स जैसे लगते हैं। और ये जो प्लांट है इसकी केयरिंग भी बहुत ही ज़्यादा इजी है। हालांकि मैंने इसे उगाते वक्त ख़ुद भी कुछ गलतियां की हैं जिसके बारे में मैं आपको अभी बताऊंगी, और अगर आप वो गलतियां अवॉइड करेंगे तो आपका पौधा और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा। हालांकि मेरे सिर्फ दो या तीन प्लांट्स में, वहाँ पे देखिए, वहाँ पे एक पौधे में फ्लावर आया है और यहाँ पे दो पौधों में फ्लावर आए हैं। इसके अलावा बाकी में भी बहुत ही जल्दी ये देखिए कलियाँ लग रही हैं और फ्लावर्स आएंगे, तब ये पूरा गुच्छेदार फूलों से भर जाएगा। तब भी मैं एक बार वीडियो ज़रूर बनाऊंगी आपको दिखाने के लिए। इसकी मिट्टी की बात करें तो ये पौधा बिल्कुल पालक के पत्तों की तरह सॉफ्ट है। देखिए बहुत ही सॉफ्ट है, मतलब अगर आप थोड़ा सा भी इसे ऐसे ज़ोर से दबा देंगे तो ये पत्ता ख़राब हो जाएगा। ये इतना सॉफ्ट आपका पौधा है। मैं आपको यहाँ पे पालक का पत्ता दिखाती हूँ, बल्कि पालक का पत्ता तो फिर भी क्रंची है इसके सामने। ये बहुत ही डेलिकेट और साफ सॉफ्ट प्लांट है। अब मैं ये आपको बार बार इसलिए बता रही हूँ कि ये सॉफ्ट प्लांट है। मैंने जब इसकी मिट्टी तैयार की थी तो इसमें 50% खाद डाला था, काउ डंग कंपोस्ट, और 50% इसमें डाला था मैंने लोमी सॉइल, जिसके कारण जो मिट्टी है उसका जो कॉम्पोजिशन है काफ़ी हार्ड बना और काफ़ी हैवी मिट्टी बनी। जबकि इस तरह के जो gypsophila होते हैं इन्हें सॉफ्ट मिट्टी पसंद होती है, इन्हें बहुत ही लाइट वेट मिट्टी पसंद होती है। तो अगर आप मेरी तरह किसी मिट्टी में इसे उगाने की सोच रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप मिट्टी को लाइट बनाएं। इसके लिए आप उसमें जो चावल का छिलका होता है वो डाल सकते हैं, लीफ मोल्ड डाल सकते हैं और अलग-अलग तरह के जो लाइट वेट होते हैं मटेरियल, जैसे परलाइट वगैरह हो गया, वो सब भी ऐड कर सकते हैं, जिससे आपकी जो मिट्टी है वो हल्की बनी रहे। साथ में आप चाहे तो रेत ऐड कर सकते हैं, सो that ये जो मिट्टी है वो मैंने जैसे इसमें उगाया तो लोमी हो जा रही है, और लोमी होने के कारण सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इसमें आ रहा है ड्रेनेज का। इवन दो कि मैं इसमें बहुत कम पानी डालती हूँ, फिर भी मिट्टी का जो इसमें वाटर है वो दो या तीन दिनों तक नहीं सूखता, जिसके कारण यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वाटर के कारण पौधे को नुकसान पहुँच रहा है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके पौधे के साथ ऐसा ना हो तो आप लाइट में लाइट वेट मिट्टी यूज़ करें और वेल ड्रेन मिट्टी ज़रूर यूज़ करें। साथ ही आप देखिए कि गमला जो आप यूज़ कर रहे हैं उसमें खूब सारा खूब सारा होल हो ताकि बिल्कुल पानी इसमें ना रुके। एक और नुकसान मैं आपको बताती हूँ, अगर आप मेरी तरह हैवी लोम सॉइल यूज़ करेंगे तो जैसा कि मैंने बताया ये पौधा बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ज़्यादा। तो जब हवा चलती है तो ये पौधा बार बार अपने तने से, ये देखिए, तने से बार बार इस तरह से मिट्टी से रगड़ाता है और मिट्टी हैवी होने के कारण अपनी जगह से खिसकती नहीं या फिर पौधे के तने को चोट पहुंचाती है, जिससे आपका जो पौधा है वो अच्छे से बढ़ नहीं पाता। इस कारण आपको आ, मिट्टी लाइट वेट यूज़ करनी है और साथ में इसके आपको आ, कोई लकड़ी या रस्सी से बांध के इसे प्रॉपर सहारा भी देना है। ये देखिए, ये वाला पौधा जैसे जैसे लंबा हो रहा है, एक तरफ झुक रहा है, तो अगर मैंने इसे सहारा नहीं दिया तो ये अपनी ही वज़न में गिरकर टूट जाएगा। उसके अलावा मैंने दूसरी गलती ये की कि मैंने जैसा कि बताया कि मिट्टी में मैंने आ, खाद डाला हुआ था, काउडंग कंपोस्ट, और जिसके कारण मिट्टी जो हो गई वो बहुत ही एसिडिक हो गई। और gypsophila और हमारे पास ये देखिए डायंथस के पौधे हैं, इन पौधों को जो है बिल्कुल भी पसंद नहीं है एल्कलाइन मिट्टी। इन्हें जो बेस वाली मिट्टी होती है, क्षारीय मिट्टी होती है, वो इन्हें चाहिए रहता है, जिसके कारण इन पौधों का जो बढ़त है वो प्रॉब्लम बढ़ने में इनको प्रॉब्लम हो रही है। और ये देखिए पत्ते कैसे सिकुड़ सिकुड़ से जा रहे हैं। तो इसके लिए मैं इन्हें चौक के पाउडर को अभी इसमें यूज़ करूँगी, सो that इन्हें प्रॉपर मिट्टी जैसी इन्हें चाहिए वो मिल सके। या फिर मैं देखूँगी अगर घर में थोड़ा चूना रहेगा तो पानी में मिला के मैं इसे डाल दूँगी। लास्ट टाइम मेरे डायंथस के पौधे में मैंने चूने का पानी यूज़ किया था और थोड़ा सा चौक का पाउडर भी मिला के उसमें डाला था और मुझे बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट लास्ट टाइम देखने को मिले थे। इस बार तो मैंने सीधे ही उगा दिया है सीड ग्रोन इन डायंथस को, लेकिन वो भी बहुत अच्छे से उगे हैं। इन ठंड वाले पौधों की खास बात यह है कि आप इन्हें ठंड वाले पौधों को जब भी लगाएंगे तो इन्हें अक्टूबर नवंबर के पास लगाएं, अगर आपके यहाँ भी सितंबर तक हल्की बारिश होती रहती है, क्योंकि अगर बारिश ज़्यादा होती है तो नमी मिट्टी में बनी रहती है और जिस कारण से जो मिट्टी है उसमें इवापोरेशन अच्छे से नहीं हो पाता और इनकी जो, जैसा कि मैंने बताया कि इन्हें ज़्यादा पानी पसंद नहीं होता है, तो ये बहुत ही जल्दी सड़ने लगते हैं। और ये देखिए, ये ओवर वाटरिंग और ज़्यादा देर तक गीली मिट्टी होने के कारण ऐसा हो रहा है। इन्हें धूप तो पसंद होती है, डायरेक्ट सनलाइट में या पार्शियल सनलाइट में आप लगा सकते हैं, लेकिन इन्हें गर्मियों की धूप पसंद नहीं होती है, जहाँ यहाँ टेम्परेचर 45 से सैंतालीस डिग्री हो जाता है, तो ऐसे में ये बहुत जल्दी जल के ख़राब हो जाते हैं। तो आप इन्हें ठंड के मौसम में लगाएंगे तो अच्छा है। अगर आप पहाड़ी इलाकों वगैरह में रहते हैं तो वहाँ आप चाहें तो अपने मौसम के अनुसार ठंडे मौसम में कभी भी इन्हें लगा सकते हैं।
तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। और ये देखिए यहाँ कॉस्मोस के फूलों के बीच ये gypsophila कितने खूबसूरत दिख रहे हैं। स्पेशली अगर आपको मैं यहाँ से दिखाऊँ तो देखिए बहुत ही सुंदर फूल इसमें आते हैं और बड़े फूलों के साथ तो ये और भी सुंदर लगते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टाइम। Bye bye.